हेलो दोस्तों, मेरा प्यार भरा आप सभी लोगों को नमस्कार। मैं शशि चौहान आप सभी लोगों का shikshakul के इस परिवार में स्वागत एवं अभिनंदन। हम लोग जो है एक महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ उपस्थित हुए हैं, g20 शिखर सम्मेलन। आप लोग जान रहे हैं कि भारत के द्वारा g20 शिखर सम्मेलन का आयोजन किया जा रहा है, जिसकी अध्यक्षता भारत ही कर रहा है और पहली बार भारत में जो है g20 शिखर सम्मेलन का आयोजन भी किया जा रहा है और पहली बार भारत इसकी अध्यक्षता भी कर रहा है। ठीक है, तो पहली बार जब अध्यक्षता भी कर रहा है, इसका मतलब यह है कि भारत के पास जितनी बड़ी अध्यक्षता की जिम्मेदारी मिली है, उतनी बड़ी ही हमें जवाबदेही भी क्या है भारत की तय होनी चाहिए। तो ये प्रमुख बातों अगर हम लोग देखें g20 शिखर सम्मेलन के संदर्भ में, तो इसकी पृष्ठभूमि में अगर हम लोग जाएं कि g20 शिखर सम्मेलन का आयोजन किस आधार पर किया गया था, g20 शिखर सम्मेलन होता क्या है और g20 शिखर सम्मेलन महत्वपूर्ण क्यों होता है। और आज की वैश्विक दुनिया में अगर हम लोग देखें कि g20 शिखर सम्मेलन क्यों पूरे विश्व के लिए एक महत्वपूर्ण देखने को मिलता है, तो चलिए हम लोग चर्चा करते हैं g20 शिखर सम्मेलन के संदर्भ में। जरा हम लोग जो है पहले चलते हैं कि g20 की शुरुआत जो है किस प्रकार से होती है, इसकी पृष्ठभूमि क्या रही है, इसका बैकग्राउंड क्या रहा है। फिर हम लोग देखेंगे कि वर्तमान में भारत के द्वारा 9-10 दिसंबर को इसकी क्या है, इस शिखर सम्मेलन का आयोजन किया जा रहा है। जब ये आयोजन हो जाएगा तो जो भी बातें होंगी उसको हम लोग अगले वीडियो में कवर करेंगे। लेकिन अभी आपको ये जानना जरूरी है कि g20 शिखर सम्मेलन की प्रमुख पृष्ठभूमि क्या रही है, इसकी कैसे शुरुआत होती है, किस आधार पर जो है g20 मंच का एक गठन किया गया और किस मुद्दे को लेकर के इसका गठन किया गया। तो चलिए हम लोग चलते हैं g20 शिखर सम्मेलन के संदर्भ में। तो g20 शिखर सम्मेलन के सुर्खियों में आने का प्रमुख कारण आप लोग जान रहे हैं कि भारत की अध्यक्षता में जो है g20 शिखर सम्मेलन की शुरुआत हो रही है। ये जो है आप लोग जानते हैं कि न्यू दिल्ली में जो है इसकी शुरुआत की जा रही है और 9-10 दिसंबर, ठीक है, कब हो रही है, 9-10 दिसंबर को आप लोग जान रहे हैं कि इसकी शुरुआत की जा रही है। भारत की अध्यक्षता में जो है g20 शिखर सम्मेलन की शुरुआत हो रही है। लेकिन इस शुरुआत से पहले, इस शुरुआत से पहले हम लोग जरा ये जानें कि g20 का बैकग्राउंड क्या रहा है, इसका बैकग्राउंड क्या रहा है, इसकी पृष्ठभूमि में क्या रहा है। तो इस g20 शिखर सम्मेलन की किस प्रकार से g20 समूह की स्थापना की जाती है।
तो आप लोग जानते होंगे या नहीं जानते होंगे तो भी सुना होगा आप लोग एशियाई वित्तीय संकट, तो लगभग जो है उन्नीस सौ सत्तानवे में एशियाई वित्तीय संकट आया। उन्नीस सौ सत्तानवे में जब एशियाई वित्तीय संकट आया तो उस समय जो है विभिन्न एशियाई देशों के द्वारा कैसे आया ये संकट, क्योंकि उस समय विभिन्न एशियाई देशों के द्वारा क्या किया गया था, ये अपने यहां पर निवेश को आकर्षित करने के लिए, निवेश को लाने के लिए इन देशों के द्वारा अपने यहां पर अपनी मुद्रा का अवमूल्यन किया गया। और अवमूल्यन जब आप लोग इकोनॉमिक्स में पढ़ते हैं, अवमूल्यन का मतलब ये होता है, मान लीजिए कि अस्सी रुपए में अभी तक आप लोगों को एक डॉलर, एक डॉलर, और अब आपको सौ रुपए में जो है क्या है, एक डॉलर। इसका मतलब ये है कि किसी भी देश के द्वारा अपनी मुद्रा का क्या मूल्य क्या है, कम कर दिया जा रहा है। तो अस्सी से अब क्या, पहले अस्सी रुपए में एक डॉलर, अब जो है हंड्रेड रुपए में एक डॉलर। इसका मतलब ये है कि किसी भी देश के द्वारा अपनी मूल्य में क्या है, गिरावट की जा रही है। और ये क्यों किया गया, ये देश जो है मुख्य रूप से क्या करते हैं कि अपने यहां पर निवेश को आकर्षित करने के लिए ऐसा किया। तो जब एशियाई वित्तीय संकट आया तो मेन वजह यही थी कि एशियाई देशों के द्वारा, जैसा कि आपके थाईलैंड, इंडोनेशिया, दक्षिण कोरिया इत्यादि देश, तो सर्वप्रथम आप लोग देखेंगे कि थाईलैंड के द्वारा कुछ इसी प्रकार किया गया था कि उसने जो है अपने यहां पर जो है मुद्रा का अवमूल्यन किया, जिसके कारण वहां पर एक आर्थिक संकट खड़ा हो गया। लेकिन इस आर्थिक संकट से निपटने के लिए क्या वैश्विक प्रयास किए जाने चाहिए, किस प्रकार से इससे निपटा जाए, इसकी पृष्ठभूमि में ही इस G20 की देखा जाए तो शुरुआत होती है। तो इसके हम बैकग्राउंड में अगर हम जाने की कोशिश करें तो G20 की पृष्ठभूमि में अगर हम बात करें तो आप लोग जानते हैं कि मुख्य रूप से इसकी जो स्थापना की गई थी वो अंतरराष्ट्रीय आर्थिक सहयोग के लिए ही की गई थी। अंतरराष्ट्रीय आर्थिक सहयोग के लिए एक प्रमुख मंच के रूप में जो है इसकी स्थापना की गई थी, जिसमें से आर्थिक प्रमुख मुद्दे और वित्तीय जो है विषयों पर चर्चा करने के लिए इस G20 की क्या है स्थापना की गई थी। लेकिन इस G20 की शुरुआत जो है किस प्रकार से होती है, तो G20 की स्थापना आप लोग जानते हैं, तो G20 की स्थापना 1999 में जो है एशियाई वित्तीय संकट के बाद किया गया है। तो 1900 तो एशियाई वित्तीय संकट उन्नीस सौ सत्तानवे में उन्नीस सौ सत्तानवे में लगभग आया। इसी जो है वित्तीय संकट से समाधान के लिए 1999 में जो है इस G20 की स्थापना की जाती है। और इस G20 की जब स्थापना की जाती है तो इस वित्तीय संकट से निपटने के लिए इसमें वित्त मंत्रियों को लेकर के और केंद्रीय बैंक के गवर्नरों को लेकर के, तो इसमें मुख्य रूप से वित्त मंत्री और केंद्रीय बैंक के गवर्नर के लिए वैश्विक आर्थिक और वित्तीय मुद्दों पर चर्चा करने के लिए इस मंच के रूप में क्या है, इसकी शुरुआत की गई। कहने का मतलब ये है कि एशियाई वित्तीय संकट से निपटने के लिए इस G20 की स्थापना की गई 1999 में। और 1999 में जब G20 की जब शुरुआत की गई थी तो उस समय जो भी सम्मेलन होते थे वो जो है मुख्य रूप से आपके वित्त मंत्रियों के स्तर पर और केंद्रीय बैंक के गवर्नरों के स्तर पर जो है इसका जो है सम्मेलन किया जाता था। और मुख्य उद्देश्य उस समय क्या था? आर्थिक वित्तीय संकट को दूर करना था। लेकिन मुद्दे की बात यह है कि शिखर सम्मेलन की शुरुआत कब होती है? G20 की सम्मेलन की शुरुआत तो ठीक है, पहली बार 1999 में ही, दिसंबर 1999 में ही जर्मनी के बर्लिन में जो है इसकी पहली जो है सम्मेलन होता है। तो पहला सम्मेलन जर्मनी के बर्लिन में, लेकिन शिखर सम्मेलन की शुरुआत जो है 2008 में जो है वाशिंगटन डीसी में, अमेरिका में, ठीक है, अमेरिका में इसकी शुरुआत होती है। लेकिन इसका मतलब क्या है, शिखर सम्मेलन का मतलब क्या है? शिखर का मतलब यह है जब किसी भी राष्ट्र के राष्ट्र अध्यक्षों के मध्य बैठक का आयोजन किया जाता है तो विश्व के जब विभिन्न देशों के राष्ट्र अध्यक्षों के मध्य जब बैठक का आयोजन किया जाता है, मीन्स जब शीर्ष स्तरीय पर इसकी बैठक का आयोजन किया जाता है प्रमुख राष्ट्र अध्यक्षों के मध्य, तब हम लोग क्या बोलते हैं इसे? शिखर सम्मेलन कहा जाता है। तो प्रत्येक राष्ट्र के या प्रत्येक देश के राष्ट्राध्यक्षों के मध्य आयोजित होने वाले शिखर को ही क्या कहते हैं? शिखर सम्मेलन कहा जाता है। तो G20 शिखर सम्मेलन की शुरुआत जो है 2008 में होती है। फिर मुद्दा यह है कि 2008 में ही G20 की शिखर सम्मेलन की शुरुआत ही क्यों होती है? क्योंकि इसी समय 2007-8 के समय ही फिर एक वित्तीय संकट आया था। उस वित्तीय संकट से निपटने के लिए उस समय G20 मौजूद था। तो लोगों का ध्यान जो है, विकसित राष्ट्रों का ध्यान मुख्य रूप से देखा जाए तो जब 2007-8 में जब वित्तीय संकट आया तो उससे निपटने के लिए देखा गया कि एक G20 एक महत्वपूर्ण जो है इसके लिए मंच साबित हो सकता है वित्तीय आर्थिक संकट से निपटने के लिए।
तो शिखर सम्मेलन की शुरुआत जो है 2008 में होती है और पहली जो बैठक और इसकी अध्यक्षता इस समय अमेरिका ही कर रहा होता है और पहली जो शुरुआत होती है शिखर सम्मेलन की अमेरिका के वाशिंगटन डीसी में की जाती है। और आप लोग जानते हैं कि G20 की जो स्थापना की गई थी 1999 में की गई थी और इसका कोई भी हेडक्वार्टर नहीं होता है। याद रखिएगा, G20 का कोई भी हेडक्वार्टर नहीं होता है। क्या इसका कोई अध्यक्ष स्थायी रूप से नियुक्त होता है? बिल्कुल नहीं। इसका अध्यक्ष की जो नियुक्ति होती है वो ट्रोइका के आधार पर होती है। जब कहा जाए ट्रोइका के आधार पर, तो ट्रोइका से क्या मतलब है? तो ट्रोइका से आशय ये है कि जो G20 की पहले अध्यक्षता किया था और जो वर्तमान में कर रहा है और जो आने वाले समय में करेगा, ये ही मिलकर के क्या बनाता है? ट्रोइका। जैसे कि आप लोग देखेंगे कि 2022 में 2022 में G20 की अध्यक्षता कौन किया था? आपका इंडोनेशिया, इंडोनेशिया। जबकि वर्तमान में 2023 में आप लोग जान रहे हैं कि इंडिया इसकी अध्यक्षता कर रहा है। जबकि 2024 में इसकी अध्यक्षता कौन करेगा? तो याद रखिएगा ब्राजील। कौन करेगा? ब्राजील। तो यही आपका क्या है? ये ट्रॉइका है। 2022 में किसने किया? इंडोनेशिया ने। वर्तमान में कौन कर रहा है इसकी अध्यक्षता? भारत कर रहा है। जबकि 2024 में कौन करेगा? ब्राजील करेगा। तो इसी ट्रॉइका पद्धति के आधार पर ही क्या है, अध्यक्षता तय की जाती है। जैसे कि मान लीजिए तो कार्य प्रणालियों को जानने के लिए 2022 में इंडोनेशिया, तो कार्य प्रणाली तय होती है, वर्तमान में इंडिया जो है किस आधार पर करेगा, तो ये जानेगा इसके माध्यम से। और जब 2024 में ब्राजील करेगा तो कार्य प्रणाली को जानेगा इसके माध्यम, जो कि वर्तमान में कर रहा है। तो ये ट्रॉइका पद्धति के आधार पर ही क्या है, इसकी अध्यक्षता जो है तय की जाती है। और इसका प्रमुख उद्देश्य क्या था? G20 की स्थापना का प्रमुख उद्देश्य क्या था? तो इसके पृष्ठभूमि में अगर जाएंगे तो आप लोग देखेंगे कि जी सेवन था, जी सेवन एक संगठन था जिसकी स्थापना जो है 1970 के दशक में की गई थी, जिसमें से 1976 में आपका कनाडा सम्मिलित हुआ था। लेकिन जी सेवन की प्रथम बैठक 1975 में आयोजित की जाती है। यह मुख्य रूप से जो है विकसित राष्ट्रों का एक आर्थिक समूह था। लेकिन इसके बाद जो है जब एशियाई वित्तीय संकट आया तो मुख्य रूप से एशियाई वित्तीय संकट ये मध्यम आय वाले देश थे, तो मध्यम आय वाले देशों में वित्तीय संकट से निपटने के लिए विकसित राष्ट्रों के द्वारा सोचा गया कि इनको भी क्या इसमें सम्मिलित कर लिया जाए। तो विकसित राष्ट्रों के द्वारा ही तो जी सेवन, और आप लोग जानते हैं कि उन्नीस सौ सत्तानवे में रसिया सम्मिलित हुआ था, जो कि 2014 में रसिया बाहर हो गया। तो जी एट बना था जो कि 2014 में बाहर हो गया, ठीक है, तो जी सेवन हो गया। लेकिन इसी समय जो है ये g20 की जो स्थापना जो करने का जो प्रमुख जो उद्देश्य यह था कि इसमें मध्यम आय वाले देशों को भी क्या है शामिल कर लिया जाए, ताकि वित्तीय आर्थिक संकट से दूर किया जा सके इनको। मींस वित्तीय जो, जो वित्तीय जो अस्थिरता है इसकी क्या है सुनिश्चित किया जाए। तो वित्तीय स्थिरता के सुनिश्चित करने के लिए जो है इसको क्या है स्थापित किया गया था, जिसका प्रमुख उद्देश्य यही था कि मध्यम आय वाले देशों के मध्यम आय वाले देशों के जो भी वित्तीय संकट हैं इनका समाधान किया जाए। तो ये प्रमुख बातें थी। अगर हम इसके प्रमुख उद्देश्य के संदर्भ में जाएं तो प्रमुख उद्देश्य क्या था? तो प्रमुख उद्देश्य मध्यम आय वाले देशों को शामिल करके वैश्विक वित्तीय स्थिरता को सुनिश्चित करना था। कहने का मतलब यह है कि विकसित राष्ट्रों के द्वारा मध्यम आय वाले देशों को इसमें शामिल करके जो वित्तीय संकट बना रहता है इसको दूर करने के लिए जो है क्या किया गया है, ये जो है इनको दूर करने के लिए ही मध्यम आय वाले देशों को g20 में शामिल किया गया, तब जो है g20 संगठन का गठन किया जाता है। तो मुख्य रूप से इसमें वैश्विक वित्तीय स्थिरता को सुनिश्चित करना था। और हम लोग देखेंगे कि g20 की शुरुआत जो है मुख्य रूप से पहले जब की गई थी तो मुख्य रूप से g20 की शुरुआत जो है एक बड़े पैमाने पर जो है आर्थिक वित्तीय सहयोग के लिए किया गया था, आर्थिक वित्तीय सहयोग को बढ़ावा देने के लिए किया गया था। लेकिन बाद में क्या हुआ, बाद में इसमें जो है कुछ और विस्तार दिया गया, जिसमें मुख्य रूप से व्यापार को लेकर के, सतत विकास को लेकर के, स्वास्थ्य से संबंधित बातों को लेकर के, कृषि से संबंधित मुद्दे को लेकर के, पर्यावरण, जलवायु परिवर्तन इत्यादि मुद्दों को भी क्या है g20 के अंतर्गत सम्मिलित किया गया है। तो g20 की जो शुरुआत हुई थी मुख्य रूप से एक बड़े पैमाने पर जो है ये जो है शुरुआत की गई थी वैश्विक वित्तीय संकट को लेकर, जिसका समाधान करना था। लेकिन धीरे-धीरे क्या किया गया है कि g20 में धीरे-धीरे विस्तार किया गया है और g20 के अंतर्गत अन्य मुद्दों को भी क्या है शामिल किया गया है, जैसे कि आपका पर्यावरण हो गया, जलवायु परिवर्तन हो गया, कृषि से संबंधित हो गया, एनर्जी हो गया आपका, और सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो गया। ये इत्यादि प्रमुख मुद्दे हैं जिनको g20 के अंतर्गत बाद में सम्मिलित किया गया।
अगर हम बात करें g20 जो है प्रेसिडेंसी की, तो अन्य सदस्यों के परामर्श के माध्यम से वैश्विक अर्थव्यवस्था में विकास के लिए और इसके जवाब में g20 agenda को एक साथ लाने के लिए जिम्मेदार होता है। g20 presidency के अन्य सदस्यों के परामर्श के माध्यम से जो है अगर हमें जो है वैश्विक अर्थव्यवस्था में अगर विकास करना है तो इसके जवाब में g20 agenda को एक साथ लाने के लिए क्या है, जिम्मेदार होता है। ठीक है, ये प्रमुख बातें हैं। फिर हम लोग देखेंगे कि g20 के प्रमुख सदस्य देश कौन-कौन से हैं। g20 के प्रमुख सदस्य देश कौन-कौन से हैं, तो आप लोग जान लीजिएगा g20 group of g20 में मुख्य रूप से इसमें 19 देश हैं। इसमें मुख्य रूप से आपके 19 देश हैं और आपका एक यूरोपीय यूनियन। अगर आपसे कोई पूछे कि इसमें कुल कितने देश हैं तो याद रखिएगा इसमें टोटल 19 देश हैं और एक आपका यूरोपीय यूनियन, जिसमें से मुख्य रूप से आपका Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, यूरोपीय union, France, Germany, Bharat, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, रूस, सऊदी अरबिया, दक्षिण अफ्रीका, कोरिया गणराज्य, तुर्की, यूनाइटेड किंगडम और संयुक्त राज्य अमेरिका, ये प्रमुख g20 समूह के सदस्य देश हैं। तो आप लोग याद रखिएगा जी सेवन से ही क्या है, जी सेवन की पृष्ठभूमि से ही स्टार्ट होती है जहां हम लोग पहुंचते हैं g20 में। ठीक है, तो ये जो है g20 के प्रमुख सदस्य देश हैं। अगर हम लोग जानते हैं और आप लोग ये भी जानिएगा कि स्पेन जो है स्थायी आतिथ्य देश के रूप में है, स्पेन जो है स्थायी आतिथ्य के देश के रूप में है। और g20 सदस्य जो है जितने भी टोटल g20 सदस्य हैं जिसमें से 19 देश और एक यूरोपीय यूनियन है। अगर हम लोग देखें ये जो है वैश्विक सकल घरेलू उत्पाद का लगभग जो है 85% जो है योगदान करते हैं। तो अगर हम पूरे विश्व के अगर सकल घरेलू उत्पाद की बात करें तो केवल केवल g20 सदस्य देश जो है कितनी भागीदारी निभा रहे हैं, कितना 85%। सोचिए पूरे विश्व का एक बड़ा आंकड़ा है। और अगर हम पूरे विश्व के व्यापार का देखें तो g20 सदस्य देश जो है कितना योगदान करते हैं, 75% से अधिक। इसी प्रकार टोटल जो है विश्व जनसंख्या का अगर देखें लगभग दो तिहाई से अधिक जो है ये प्रतिनिधित्व करते हैं, मतलब लगभग जो है 66% से अधिक जो है g20 सदस्य देशों की अगर जनसंख्या की बात करें तो विश्व की जनसंख्या का लगभग जो है कितना, लगभग जो दो तिहाई जो है कितना, दो तिहाई मीन्स लगभग 66% से अधिक जो है ये प्रतिनिधित्व करते हैं g20 सदस्य के देश। तो वैश्विक सकल घरेलू उत्पाद का देखा जाए तो कितना प्रतिनिधित्व है, लगभग 85%। जबकि हम पूरे अगर विश्व के व्यापार का देखें तो उसमें से g20 सदस्य देशों का जो व्यापार है लगभग जो है 75% से अधिक है।
ठीक है। और वैश्विक जनसंख्या अगर हम पॉपुलेशन की बात करें तो टोटल पॉपुलेशन का जो लगभग 66% से अधिक ये प्रतिनिधित्व G20 समूह ही करता है। तो ये एक अत्यंत महत्वपूर्ण है जनसंख्या के दृष्टि से भी, व्यापार के दृष्टि से भी, और पूरे जो है विश्व के सकल घरेलू उत्पाद के एक बड़ा आंकड़ा है आपके पास, ठीक है, इन समूहों के द्वारा। फिर हम लोग देखेंगे कि इसके प्रमुख जो है आतिथ्य देश कौन-कौन से होते हैं। इसमें आतिथ्य देश जो है कौन-कौन सम्मिलित हैं, तो आपका बांग्लादेश, मिस्र, Netherlands, Nigeria, Oman, Singapore, Spain, संयुक्त अरब अमीरात और मॉरिशस, ये प्रमुख ऐसे देश हैं जो यह आतिथ्य देश के रूप में सम्मिलित हैं, ये आतिथ्य देश के रूप में आमंत्रित हैं। तो मुख्य रूप से आपके ये प्रमुख देश हो गए आतिथ्य। लेकिन G20 जो सदस्य देश हैं इनको जो पांच ग्रुपों में क्या है बांटा गया है, ठीक है। G20 सदस्य देशों को मुख्य रूप से पांच ग्रुपों में बांटा गया है। आपके ग्रुप वन में जो है भारत किस ग्रुप में आता है, तो याद रखिएगा भारत जो है मींस इंडिया जो है सेकंड ग्रुप में आता है। तो ग्रुप वन में आपका कनाडा, और ये जो सन लिखा है इसका मतलब 2010 और 11 में कनाडा ने इसकी अध्यक्षता की थी G20 की, तो कनाडा हो गया। ग्रुप ए में सऊदी अरबिया हो गया, यूनाइटेड स्टेट्स हो गया। जबकि ग्रुप सेकंड में आपके कौन-कौन से देश हैं, याद रखिएगा ग्रुप सेकंड में इंडिया है जो कि वर्तमान में इसकी अध्यक्षता कर रहा है, आपका रसिया है इसमें, साउथ अफ्रीका है और टर्की है। याद रखिएगा 2025 में साउथ अफ्रीका करने जा रहा है, ठीक है। और ग्रुप थर्ड में कौन-कौन से देश हैं आपके, ग्रुप थर्ड में, तो ग्रुप थर्ड में आपका अर्जेंटीना हो गया, ब्राजील हो गया और मैक्सिको। तो ट्रॉइका में जो सम्मिलित है आपका क्या है, ब्राजील, जो कि 2024 में इसकी क्या है अध्यक्षता की जाएगी, ठीक है, 2024 में ब्राजील के द्वारा। तो ये जो ट्रॉइका का सदस्य याद रखिए कई बार पूछा गया है ट्रॉइका क्या होता है, तो ग्रुप थर्ड में अर्जेंटीना आपका, ब्राजील और मैक्सिको हो गया। इसी प्रकार ग्रुप फोर में अगर हम लोग देखेंगे तो ग्रुप फोर में आपके कौन-कौन से सदस्य देश हैं, आपका France, Germany, Italy, United Kingdom, ये चार देश हैं इसमें। और ग्रुप फाइव में आपका चाइना सम्मिलित है, इंडोनेशिया, जापान और साउथ कोरिया। ये प्रमुख जो है G20 सदस्य देशों के पांच ग्रुप हैं जिनको एक ग्रुप के समूह में क्या है बांटा गया है अलग-अलग समूहों में। अगर हम बात करें कि G20 शिखर सम्मेलन का आयोजन क्यों किया जाता है, इसका आयोजन जो है क्यों किया जाता है, बिल्कुल बात सही है। तो इसका आयोजन आप लोग जान रहे हैं कि G20 की स्थापना 1999 में की गई थी, लेकिन इसका जो पहला जो सम्मेलन किया जाता है दिसंबर 1999 में जापान के बर्लिन में की जाती है। लेकिन शिखर सम्मेलन की जो शिखर स्तर की जो वार्ता की जो शुरुआत होती है ये 2008 में होती है, क्योंकि 2007 और 8 का ऐसा समय था जबकि क्या वैश्विक आर्थिक संकट आया था। तो इसको दूर करने के लिए g20 एक जो है एक ऐसा मंच दिख रहा था जो जिसके माध्यम से इस आर्थिक संकट का समाधान किया जा सकता था। तो इसी इसकी जो शुरुआत होती है तो पहला जो सम्मेलन देखेंगे तो दिसंबर 1999 में, लेकिन जब पहले सम्मेलन का जब आयोजन किया जाता है तो इसमें मुख्य रूप से आपके वित्त मंत्री और केंद्रीय बैंक के गवर्नर भाग लेते थे। लेकिन जब शिखर स्तर की वार्ता होती है तो प्रत्येक राष्ट्र के राष्ट्राध्यक्ष इसमें बैठक करते हैं। तो मुख्य रूप से प्रत्येक राष्ट्र के राष्ट्राध्यक्षों के मध्य ये वार्ता की जाती है, शिखर स्तर की वार्ता की जाती है, इसीलिए जो है इसे शिखर सम्मेलन के नाम से जाना जाता है। तो शिखर सम्मेलन की जो शुरुआत होती है 2008 में अमेरिका से, वाशिंगटन डीसी में। तो मुख्य रूप से इसका आयोजन क्यों किया जाता है, तो आप लोग जानते हैं कि इसके पहले भी मैंने चर्चा की थी कि g20 शिखर सम्मेलन का जो प्रमुख जो उद्देश्य यह था कि वैश्विक जो अंतर्राष्ट्रीय जो भी हमारे आर्थिक जो संकट हैं इनको दूर करने के लिए, मीन्स आर्थिक, आर्थिक जो है सहयोग के लिए, मानव तस्करी से संबंधित, ग्लोबल वार्मिंग से संबंधित इत्यादि मुद्दों को लेकर के जो है इस g20 शिखर सम्मेलन का आयोजन किया जाता है। तो मुख्य रूप से आप लोग देखेंगे अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक सहयोग हो गया, आपका आतंकवाद से निपटने के लिए, मानव तस्करी, ग्लोबल वार्मिंग इत्यादि अहम मुद्दों को लेकर के इस g20 शिखर सम्मेलन का आयोजन मुख्य रूप से किया जाता है। तो g20 शिखर सम्मेलन का आयोजन क्यों किया जाता है, तो मुख्य रूप से वैश्विक स्तर पर जो भी आर्थिक संकट होता है उसको दूर करने के लिए और वैश्विक आर्थिक सहयोग को बढ़ावा देने के लिए और आतंकवाद से निपटने के लिए, ग्लोबल वार्मिंग जैसे मुद्दों से निपटने के लिए जो है इस स्तर के शिखर सम्मेलन का आयोजन किया जाता है। ये प्रमुख बातें थी g20 शिखर सम्मेलन के संदर्भ में। फिर हम लोग चर्चा करेंगे कि g20 की कार्य प्रणाली क्या होती है, इसकी कार्य प्रणाली क्या होती है। तो g20 अध्यक्षता के तहत याद रखिएगा एक वर्ष के लिए जो है g20 एजेंडे का संचालन किया जाता है। तो g20 अध्यक्षता के तहत जो है एक वर्ष के लिए क्या किया जाता है, इसमें g20 का जो भी agenda होगा उसका संचालन किया जाता है। और आप लोग जानते हैं कि g20 में दो समानांतर ट्रैक होते हैं, एक आपका वित्तीय ट्रैक होता है, एक शेरपा ट्रैक होता है। लेकिन वित्तीय ट्रैक का जो प्रमुख होता है आप लोग जानते हैं आपके वित्त मंत्री, इसमें वित्त मंत्री, वित्त मंत्री और केंद्रीय बैंक के गवर्नर, आपके केंद्रीय बैंक के जो भी गवर्नर होते हैं, केंद्रीय बैंक के गवर्नर और शेरपा ट्रैक, इसमें जो है राष्ट्र के राष्ट्र अध्यक्ष के द्वारा नियुक्त प्रतिनिधि होता है। ठीक है, तो इसमें प्रतिनिधि होता है जो राष्ट्र के राष्ट्र अध्यक्ष के द्वारा नियुक्त किया जाता है।
याद रखिएगा। और यही प्रतिनिधि जो शेरपा जो होता है, राष्ट्र के राष्ट्राध्यक्ष के द्वारा जिसकी नियुक्ति की जाती है प्रतिनिधि की, तो साल भर जो भी बैठक की जाती है तो उनका क्या है, इसी जो है शेरपा ट्रैक के माध्यम से निरीक्षण किया जाता है। तो आप लोग देख रहे होंगे कि भारत में 9 और 10 दिसंबर को G20 शिखर सम्मेलन, तो इससे पहले आप लोग देखेंगे कि भारत के लगभग जो है 60 शहरों में 200 से अधिक बैठकों का आयोजन किया गया है। फिर इन बैठकों के आयोजन के आधार पर निरीक्षण किया जाएगा। फिर जो है क्या किया जाएगा, इस बैठक शिखर सम्मेलन में जो है इसका agenda तय किया जाएगा। तो मुख्य रूप से दो स्तर पर जो है कार्य किया जाता है। फिर इसके अलावा हम बात करें संपर्क समूह G20, देशों के नागरिक समाज, सांसद विचार मंच, महिलाएं, युवा, श्रमिक, व्यवसाय और शोधकर्ताओं का एक ये जो एक साथ लाने का एक प्रकार का देखा जाए तो ये भी क्या कार्य प्रणाली तय करता है। G20 ये की कार्य प्रणाली है जिसके G20 की कार्य प्रणाली। फिर आप लोग देख रहे हैं कि G20 में भारत की जो अध्यक्षता है तो कार्यकाल आप लोग जानते हैं कि 1 दिसंबर 2022 से 30 नवंबर 2023 तक भारत के ये जो है कार्यकाल है, ठीक है। और प्रमुख मुद्दा ये है कि जब G20 शिखर सम्मेलन का जो आयोजन किया जा रहा है न्यू दिल्ली में, तो प्रमुख मुद्दे क्या हो सकते हैं, इस शिखर सम्मेलन में किस किस मुद्दे को लेकर के वार्ता की जा सकती है। तो अगर हम बात करें क्या इसके प्रमुख मुद्दे हो सकते हैं, तो आप लोग देख रहे हैं कि यूक्रेन युद्ध, यूक्रेन युद्ध हो गया, आप लोग जान ही रहे होंगे, जलवायु परिवर्तन, भोजन और ऊर्जा की कीमत से संबंधित कीमत और ग्लोबल साउथ को समर्थन। ग्लोबल साउथ को समर्थन मीन्स जो मध्यम आय वाले जो देश हैं इनके संदर्भ में वित्तीय आर्थिक संकट को दूर करने के लिए सहयोग की बात की जा रही है। तो किसी भी प्रकार से वैश्विक जो है इनमें दबाव ना बनाया जाए। तो मुख्य रूप से ये जो इस शिखर सम्मेलन के प्रमुख मुद्दे ये, ये हो सकते हैं जिस पर वार्ता की जाएगी। तो हम लोग देखेंगे कि भारत के अध्यक्षता में जो है जो G20 शिखर सम्मेलन का जो आयोजन किया गया है इसमें क्या-क्या मुद्दे और बन सकते हैं और किस जो है मुद्दे को लेकर के चर्चा की गई है और क्या agenda जो है तय किया गया है, इसको हम लोग जो है अगले जो है वीडियोज में देखते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much.